पिछले लेक्चर में Charles का नियम हम लोग पढ़े थे। आपको बता दें कि Charles के नियम का जो ओरिजिनल स्टेटमेंट है, जो रियल स्टेटमेंट है, वो ये है। जो Charles के नियम का गणितीय रूप आज पढ़ने जा रहे हैं, इसमें यह बताया गया है कि ताप के मान में अगर 1 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि या कमी करेंगे तो गैस के आयतन में 1/273 गुना की वृद्धि या कमी हो जाती है। इस बात को जरा समझने का प्रयास कीजिए। क्या कह रहा है कि 1 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि तो आयतन 1/273 गुना बढ़ जाएगा, 1 डिग्री सेल्सियस की कमी तो आयतन 1/273 गुना घट जाएगा। मतलब कुल मिला जुला कर वही बात बोला जा रहा है जो आप कल पढ़कर गए थे। आयतन बढ़ेगा तो ताप भी बढ़ेगा, यानी ताप बढ़ेगा तो आयतन भी बढ़ेगा, और ताप घटेगा आयतन भी घटेगा। लेकिन ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, जो Charles का अपना स्टेटमेंट था वो है। आज के क्लास में हम आपके सामने एक बात प्रूफ करने जा रहे हैं कि आप लोग कल परम ताप या परम शून्य पढ़े थे तो बताया गया था कि -273 डिग्री सेल्सियस या 0 केल्विन के ताप को परम ताप या परम शून्य कहते हैं, जिस पर किसी गैस का आयतन शून्य हो जाता है। तो आज के क्लास में इस मैथमेटिकल स्टेटमेंट की सहायता से हम प्रूफ करने जा रहे हैं, प्रमाण पेश करने जा रहे हैं कि -273 डिग्री सेल्सियस ताप पर ही किसी गैस का आयतन शून्य क्यों होता है। तो इस बात को आप अच्छे से समझ पाएंगे, पहले ध्यान दीजिए। यहां पर हमने मान लिया कि माना कि 0 डिग्री सेल्सियस ताप पर, 0 डिग्री सेल्सियस ताप पर गैस का आयतन बराबर भी, गैस का आयतन हमने क्या मान लिया, भी। अब आगे का कैलकुलेशन अच्छे से समझने के लिए हम एक अलग से मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट बता रहे हैं जो आप लोग 9th 10th में पढ़ चुके हैं। सपोज that आपके पास, आपके पॉकेट में 10 रुपया है और 10 रुपया का 20% किसी ने आपको आकर दे दिया, तो 10 रुपया पहले से है और 10 रुपया का 20% किसी ने दे दिया। आप इसको कैसे व्यक्त करेंगे? 10 जो पहले से है और 10 का 20% मतलब 10 इंटू 20/100। तो जरा ध्यान दिया जाए, टोटल आपके पास 12 रुपया।
और एक बार फिर से अब उल्टा कॉन्सेप्ट कि आपके पास 10 रुपया है लेकिन आपने किसी को उसका 30% किसी को दे दिया, तो 10 आपके पास था और 10 का 30% आपने किसी को दे दिया, तो ये कितना आ रहा है 10 माइनस 3 बराबर 7। तो आपको पहले सीखना है, आपको पहले सीखना है कि कैसे एक्सप्रेस किया जाता है जब कोई परसेंटेज अमाउंट आपके मेन प्रिंसिपल मनी में ऐड होता है। जैसे 10 रुपया था आपके पास, 10 का 20% किसी ने दे दिया तो आप उसको लिखेंगे 10 प्लस 10 का 20%, 20/100। 10 का 30% आपने किसी को दे दिया तो उसको लिखने का तरीका है 10 माइनस 10 का 30%, 30/100। एकदम सेम वे में किसी गैस का आयतन 0 डिग्री सेल्सियस पर हमने मान लिया, किसी गैस का आयतन हमने क्या माना, भी। तो अगर हम ताप के मान में 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा रहे हैं तो 1 डिग्री सेल्सियस ताप पर गैस के आयतन का बात करें, गैस के आयतन का बात करें तो बता दीजिए क्या हो जाएगा, भी तो रहेगा ही रहेगा, 10 रुपया तो आपके पास ऑलरेडी है ही है और 10 का 20% भी आपके पास है, तो भी आयतन 0 डिग्री सेल्सियस पर गैस का आयतन भी है। अब 1 डिग्री सेल्सियस आपने बढ़ाया है तो मत भूलिए कि 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर गैस का आयतन 1/273 गुना, 273 नहीं 1/273 गुना बढ़ जाएगा, यानी भी आयतन तो रहेगा ही, भी का 1/273 गुना भी उसी में ऐड हो जाएगा। तो यानी टोटल कितना हुआ, तो टोटल हो गया भी बाई 273। क्या आप समझ पा रहे हैं? अगर हम 2 डिग्री सेल्सियस पर बात करें, 2 डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाए तो 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने से भी प्लस भी बाई 273 हो रहा है, तो 2 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने से क्या हो जाएगा, भी प्लस भी बटा 273 और फिर प्लस भी बाई 273। 1 डिग्री सेल्सियस के भी बाई 273 बढ़ रहा है तो 2 डिग्री सेल्सियस के लिए क्या लिख सकते हैं सीधे, ऐसे आपके समझने के लिए हम एक बार लिख रहे हैं भी बाई 273 ये 1 डिग्री सेल्सियस का है और एक और डिग्री सेल्सियस के लिए क्या लिख सकते हैं, तो यहां पर हम इसको 2 लिख दिए। अब बताइए अगर हम ताप के मान में 10 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि कर दे तो भी ठीक है। और अब हम ताप के बाद में 273 डिग्री सेल्सियस वृद्धि कर दें तो हो जाएगा V plus 273 V by, तो आप देख पा रहे हैं कि V और V जुटकर यानी 273 डिग्री सेल्सियस ताप का वो मान है जिस पर किसी गैस का आयतन अपने प्रारंभिक आयतन का दुगना हो जाएगा। तो जब हम 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा रहे हैं तो ये V by 273 कैसे ऐड हो रहा है ये आप समझ सकते हैं। और उसके बाद 2 डिग्री सेल्सियस बढ़ा है तो ये दो बार इस तरह का ऐड होगा तो 2V by 273। अगर 273 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिए तो ये कट गया, सीधे दुगना हो गया। मतलब 273 डिग्री सेल्सियस ताप का वो मान है जिस पर किसी गैस का आयतन अपने प्रारंभिक आयतन का दुगना हो जाता है। अब हम जस्ट उल्टा काम करने जा रहे हैं। पुनः 0 डिग्री सेल्सियस ताप पर हमने क्या माना है, 0 डिग्री सेल्सियस ताप पर गैस का आयतन क्या माना है, गैस का आयतन बराबर भी। और अब -1 डिग्री सेल्सियस पर माइनस, समझ सकते हैं, तो -2 डिग्री सेल्सियस पर, -10 डिग्री सेल्सियस पर, 10 डिग्री सेल्सियस पर, और अब -273 डिग्री सेल्सियस पर। और हमने आज प्रूफ कर दिया कि 273 डिग्री सेल्सियस पर किसी गैस का आयतन, तो कल जो केवल लिखे थे कि जिस ताप पर किसी गैस का आयतन शून्य हो जाता है उसे परम ताप कहते हैं और इसका मान -273 डिग्री सेल्सियस होता है। आज प्रूफ पेश कर लिए कि -273 डिग्री सेल्सियस ताप का वो मान होता है जिस पर किसी गैस का आयतन शून्य होता है। अब इसी चीज को एक और जान लीजिए कि केल्विन पैमाने में केल्विन बराबर 273 प्लस C होता है। और आप जानना चाहते हैं कि केल्विन में वो मान कितना होगा, तो आप सेल्सियस वाले का मान रख दीजिए, कितना हो गया, यानी 0 केल्विन ताप का वो मान है जिस पर किसी गैस का आयतन शून्य होता है। तो आप पूरा पूरा बोल सकते हैं कि -273 डिग्री सेल्सियस या 0 केल्विन ताप का वह मान है जिस पर किसी गैस का आयतन क्या होता है, और +273 डिग्री सेल्सियस ताप का वो मान है जिस पर किसी गैस का आयतन दुगना।
अब आप पढ़ने जा रहे हैं एवोगाड्रो का नियम, जो आप इसी 11th class में यूनिट 1 में पढ़ चुके हैं, लेकिन आपके इस चैप्टर में फिर से दिया है, फिर से समझने का मौका आपको मिलेगा, ध्यान दिया जाए। <clears throat> Avogadro का नियम, समान ताप एवं दाब पर किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए आयतन और यहां मोल की संख्या में संबंध प्रदर्शित किया एमिडो एवोगाड्रो ने 1811 ईस्वी में। एवोगाड्रो के नियम के नाम से यह जाना जाता है। और यह नियम क्या बतलाता है कि समान ताप एवं दाब पर किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए आयतन मोल की संख्या के समानुपाती होता है। अगर आयतन भी है और मोल की संख्या n, तो यह भी समानुपाती क्या होगा, n। समानुपाती का चिन्ह हटते ही यहाँ पर कांस्टेंट किया गया और अब इसको लिख सकते हैं V by N equal K। यहाँ पर समझने वाला बात है कि किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए अगर आयतन V1 है और मोल की संख्या N1 है तो बताइए क्या हो जाएगा, V1 by N1 equal K। इसका अनुसरण करते हुए इसी गैस के सैंपल के लिए अगर आयतन V2 हो जाए और मोल की संख्या N2 हो जाए तो इसका अनुसरण करेंगे तो V2 by N2 equal, तो समीकरण 1 एवं 2 से देख सकते हैं V1 by N1 equal V2 by N2। तो ये था एवोगाड्रो का नियम, जिसमें आपने ये जाना कि समान ताप एवं दाब पर किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए आयतन मोल की संख्या के समानुपाती या कण की संख्या के समानुपाती होता है। अब बात करते हैं इसके ग्राफिकल डिस्कशन का। जैसा कि आपने नियम पढ़ा तो उसमें आयतन और मोल की संख्या में समानुपाती का रिलेशन था, तो आयतन को अगर हम आयतन को y axis पर और मोल की संख्या को x axis पर ले तो ये पूरा पूरा समानुपाती का ग्राफ है, यानी आयतन बढ़ेगा तो मोल की संख्या भी क्या होगी। अब बात करते हैं gay Lussac का नियम। gay Lussac का नियम क्या है, पहले तो ये जानिए कि gay Lussac के द्वारा यह नियम दिया गया 1808 ईस्वी में, और ये जोसेफ लुइस gay Lussac के द्वारा दिया गया ये नियम है। ये किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए नियत आयतन पर दाब और ताप के बीच संबंध स्थापित करता है, दाब और ताप के बीच। तो यहां पर क्या नियम है, तो नियम यह है कि नियत आयतन पर किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए दाब जो होता है परम ताप के समानुपाती होता है, दाब परम ताप के समानुपाती। तो यहाँ P समानुपाती T हो गया, P बराबर KT, तो P by T equal क्या लिख सकते हैं, K। इसी gay Lussac के नियम को एक नए ढंग से प्रस्तुत कर सकते हैं। समान मतलब नियत आयतन पर किसी गैस के दिए गए नमूने के लिए दाब एवं ताप का अनुपात सदैव नियत होता है। किसी गैस के दिए गए सैंपल के लिए दाब P1 है और ताप T1 है, तो हम लिख सकते हैं P1 by T1 equal K। इसी गैस के सैंपल के लिए दाब बढ़कर हो गया P2, ताप T2, तो P2 by T2 equal क्या हो जाएगा, K। और अब समीकरण 1 एवं 2 से, समीकरण 1 एवं 2 से, तो यहां समीकरण 1 एवं 2 से समीकरण 1 एवं 2 से P1 by T1 equal P2 by T2। यहाँ देख सकते हैं कि दाब और ताप में समानुपाती का संबंध है, इसलिए जब इसका ग्राफ प्राप्त कर ग्राफ बनाएंगे तो ये सरल रेखा होगा, यानी कि ये एक्स एक्सिस पर हमने ताप लिया और वाई एक्सिस पर दाब लिया, और ये समानुपाती के होने के कारण ये ग्राफ सरल रेखा प्राप्त हुआ। तो इस तरह से आपका ये टॉपिक समाप्त होता है। जल्दी।